राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत 800 पदों पर कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर का रिक्रूटमेंट किया जा रहा है, जहां पे आपको सैलरी मिल सकती है साढ़े सोलह हजार से लेकर के इकतीस हजार पाँच सौ रुपये तक पर मंथ। इस रिक्रूटमेंट से जुड़ी हुई सारी इंफॉर्मेशन को आज हम इस वीडियो में लेकर आए। Job Ping में ना सिर्फ आपको लेटेस्ट जॉब इन्फॉर्मेशन मिलती है, इनफैक्ट इन रिक्रूटमेंट एग्जाम्स को क्लियर करने के लिए आपको जिन भी रिसोर्सेज की रिक्वायरमेंट है वो सब कुछ आपको यहीं इस चैनल पे मिलेगा। तो अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कंसीडर सब्सक्राइबिंग। जैसा कि आप देख सकते हैं, हम हैं department of health and family welfare and medical education की वेबसाइट पे। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। यहाँ पर आप आएंगे और देखेंगे ये जो इम्पोर्टेंट लिंक वाला सेक्शन दिख रहा है, इसमें छोटा-छोटा आपको दिख रहा होगा रिक्रूटमेंट। इस पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर ये डिफरेंट डिफरेंट टैब्स हैं। इसमें ये N H M, that is national health mission, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन, देखिए रिक्रूटमेंट लिखा हुआ है नेशनल हेल्थ मिशन। इसके अंतर्गत ये देखिए विज्ञापन राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर हेतु किसका, सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी का रिक्रूटमेंट किया जा रहा है। ठीक है, इसमें ये अलग-अलग लिंक्स हैं, इसमें विज्ञापन की सूचना है, ये मेन विज्ञापन है notification, जहां जिसको हम क्लिक करके अभी डिटेल्स इसकी चेक करेंगे, और ये लिंक से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन ही अप्लाई करना है तो यही वो लिंक रहेगा, इसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं क्या, हम देख लेते हैं notification को। ये देखिए हमारे सामने राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन का notification ओपन हो गया है। यहाँ पर क्या हो रहा है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर हेतु छह माह के सामुदायिक स्वास्थ्य पाठ्यक्रम सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के लिए आवेदन आमंत्रित किए जा रहे हैं। आप समझिए इस चीज़ को, ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट नहीं है, ये एक्चुअली में छः महीने का एक कोर्स है, सर्टिफिकेशन कोर्स है, जिसको कंप्लीट करने के बाद फिर आप कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के रूप में काम कर सकते हैं। आगे सुनिएगा मेरी बात को, ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल कोर्स है, इससे आपको बिल्कुल भी नुकसान नहीं है। इनफैक्ट ये आपकी जॉब की एक तरीके की गारंटी है, आप ये मान के चल सकते हैं। चलिए इसके कॉन्सेप्ट को समझते हैं, आप थोड़ा सा बने रहिएगा, आपको पूरी तरीके से समझ में आ जाएगा कि मैं जो बात कर रहा हूँ वो कंप्लीटली वर्थ है आपके लिए। देखिए, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत छत्तीसगढ़ राज्य जो है वो ऐसे लोगों को रिक्रूट करना चाह रही है जो अपने समुदाय को अपने घर के नज़दीक स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध कराना चाहती है। इसके लिए इनको स्किल्ड बनाने के लिए छः माह का certificate course in community health government खुद करा रही है अपने खर्चे पे। आगे और डिटेल्स हम देखेंगे। तो ये certificate course in community health प्रशिक्षण जुलाई 2020 में आवेदन करना चाहते हैं तो ऐसे लोग आप लोग आवेदन कर सकते हैं। अब इस पाठ्यक्रम के अंतर्गत क्या होना है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत जो उप स्वास्थ्य केंद्र रहेंगे उनको हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर के रूप में डेवलप किया जाएगा और इसके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट है ये कोर्स। इसी कोर्स के थ्रू ही राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत जितने उप स्वास्थ्य केंद्र हैं उनको हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर के रूप में डेवलप किया जा रहा है। हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर में जो सेंटर को जिन जिन स्वास्थ्य केंद्रों को, उप स्वास्थ्य केंद्रों को हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर के रूप में विकसित किया जाएगा, उसमें सभी तरीके की प्राथमिक सेवाएं प्रदान की जाएगी, जिससे बीमारियों से बचाव, हेल्थ प्रमोशन के भी कदम शामिल रहेंगे। ये जो रिक्रूट होंगे कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर, उन्हीं को ही करना है इन सब चीज़ों को। ये अभ्यर्थी इन पाठ्यक्रम को पूरा करेंगे, जो छः महीने का सर्टिफिकेशन कोर्स है, community certificate course in community health को पूरा करने के बाद इन्हीं स्वास्थ्य केंद्रों में उनकी रिक्रूटमेंट होगी और ये जो है मिड लेवल हेल्थ प्रोवाइडर के रूप में सेवाएं देंगे अपनी। और ये जो बाकी जो मैदानी कार्यकर्ता रहते हैं जैसे A N M, M P W और मितानी, इनकी टीम का आप लीडरशिप भी करेंगे यहाँ पे मिड हेल्थ लेवल प्रोवाइडर के रूप में काम करते हुए। अब यहाँ पर उपरोक्त नियुक्ति राज्य के किसी भी जिले के चिन्हांकित उप स्वास्थ्य केंद्रों में काउंसलिंग के माध्यम से संविदा के आधार पर राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन छत्तीसगढ़ के नियमानुसार की जाएगी। यहाँ पर आपको इन्होंने बता दिया है कि ये जॉब जो है वो संविदा के आधार पर रहेगी, तो आपको टेंशन लेने वाली बात नहीं है। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में सैलरी भी मेंशन की थी, अच्छी सैलरी है, संविदा है तो क्या हुआ, आप काम कर रहे हैं, एक्सपीरियंस रहेगा, सीख रहे हैं, इन फ्यूचर आपको इसी के बेस पे कुछ और अच्छी जॉब मिल सकती है। तो अभी के समय पे जब इतनी कम जॉब्स हैं, इतनी प्रॉब्लम्स हो रही है और यहाँ पे 800 रिक्रूटमेंट हो रही है, 800 पोस्ट हैं इस जॉब के लिए, तो ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अब देखिए जो कैंडिडेट सेलेक्ट हो जाएंगे इस सर्टिफिकेशन कोर्स के लिए छः महीने के लिए, उनको क्या मिलेगा। प्रशिक्षण अवधि के दौरान आपको टेन थाउजेंड रुपये पर मंथ आपको रहने खाने के लिए, भोजन के खर्चे के लिए दिया जाएगा। ये एक तरीके का स्टाइफंड मिलेगा आपको रहते हुए, आपको बिल्कुल किसी तरीके का खर्च खुद का नहीं करना है। छः महीने तक आपको दस हज़ार रुपये का स्टाइफंड मिलेगा। और राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन छत्तीसगढ़ द्वारा इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय इग्नू की फीस, इग्नू ये कोर्स कराने वाली है, इसकी फीस और फील्ड में प्रैक्टिस और प्रशिक्षण के लिए जितने भी खर्च हो रहे हैं वो सभी खर्च राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन छत्तीसगढ़ सरकार बेयर करेगी। आपको एक पैसा नहीं देना है, आपको इनफैक्ट अपने रहने खाने के लिए, भोजन के लिए आपको अलग से पैसे भी दिए जाएंगे और आपकी जो एजुकेशन होगी उसका भी जो खर्चा होना है वो गवर्नमेंट ही बेयर करने वाली है। अब ये सर्टिफिकेशन आप कंप्लीट कर लेंगे और mid health mid level health provider के रूप में संविदा कार्य करने के दौरान आपको प्रति माह 16,500 का वेतन एक मस्ट मिलेगा। ये आपकी फिक्स सैलरी होगी 16,500 रुपीज़। और साथ में आप जो है अपना incentive, performance based incentive earn कर सकते हैं per month maximum of fifteen thousand rupees. इसीलिए मैंने आपको कहा था कि आप साढ़े सोलह हज़ार से लेकर के साढ़े इकतीस हज़ार रुपये तक पर मंथ अर्न कर सकते हैं स्टार्टिंग में वीडियो के, अगर आपको याद होगा तो।
तो ये आप खुद ही देख सकते हैं यहाँ पे कितनी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। जो परफॉर्म कर रहा है, जो काम कर रहा है, उसको एक्स्ट्रा अमाउंट मिल रहा है और ये अमाउंट आपके लिए फिक्स है। तो this is the minimum amount you will get anyhow if you work as a mid level health provider. ठीक है, अब आगे की बात यह होती है कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के नियम के अनुसार आगे जो भी डायरेक्शन दिए जाएंगे आपके इंसेंटिव और सैलरी के रूप में वो समय समय पे चेंज होते रहेंगे। तो ये मान के चलिए कि इससे कम नहीं होगा, आगे इंक्रीज ही होगा। तो ये जो है, जो सेलेक्ट हो जाएंगे उनके लिए जो सैलरी और स्टाइफंड की बात होगी, आपको जो सुविधाएं दी जाएंगी उसकी बात हो गई। अब बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी की। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, कौन इसके लिए एलिजिबल है। अनिवार्य योग्यता क्या होना चाहिए? तो सबसे पहले छत्तीसगढ़ का मूल निवासी होना चाहिए, बाहर के लोग अप्लाई नहीं कर पाएंगे इसमें। अब विज्ञापित जिलेवार पदों हेतु संबंधित जिले के अंतर्गत आने वाले जिलों के स्थानीय निवासी ही पात्र होंगे। इसमें जो रिक्रूटमेंट हो रही है उसको डिस्ट्रिक्ट वाइज रिक्रूट किया जा रहा है, जिले के हिसाब से रिक्रूटमेंट लिया जाएगा। तो जो जिला, जिस जिले में जो निवास कर रहा है वो उसी जिले में जॉब कर सकता है, ये इनकी शर्त है। मतलब आप सिर्फ अपने जिले के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसीलिए इन्होंने शुरुआत में लिखा था अपने घर के नज़दीक, ये पॉइंट जो है इसी वजह से वहाँ पे मेंशन है। अब अगर कंडीशन ऐसी होती है कि स्थानीय जिले का कोई कैंडिडेट नहीं मिल रहा है तो उस संभाग के जो बाकी जिले हैं उनके अभ्यर्थियों को आरक्षण के आधार पर चयन का चयन किया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, क्योंकि आपको मिड हेल्थ लेवल के रूप में, प्रोवाइडर के रूप में काम करना है, ग्राउंड पे काम करना है और मितानिन और बाकी जो ग्राउंड की टीमें हैं उनको भी लीड करना है, तो आपको क्षेत्रीय भाषा और स्थानीय भाषा में दक्षता होना चाहिए, आपका ज्ञान उसमें अच्छी होनी चाहिए, आपकी एक अच्छी होल्ड होनी चाहिए उसके ऊपर, तभी तो आप इन लोगों से डील कर पाएंगे, इनसे अपना काम करवा पाएंगे, राइट। नेक्स्ट, आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात आती है तो यहाँ पे किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से नर्सिंग के course, BSc nursing, post BSc nursing या फिर जीएनएम में आपको उत्तीर्ण होना चाहिए। ठीक है, और अगली बात आती है, अभ्यर्थी का छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिल में जीवित पंजीयन होना अनिवार्य है, आपका रजिस्ट्रेशन भी होना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे एज लिमिट की बात कर लें तो सबसे पहले एज जो डिसाइड करना है वो दिनांक होगा एक एक दो हज़ार बीस को। इस डेट पे आपकी एज का कैलकुलेशन किया जाएगा, तो वो मिनिमम ऑफ एटीन ईयर्स, अठारह साल कम से कम, और मैक्सिमम ऑफ thirty four, thirty five years, चौंतीस, पैंतीस साल मैक्सिमम एज, मिनिमम एज अट्ठारह साल की। अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के लिए मैक्सिमम एज बढ़ के हो जाती है फोर्टी ईयर्स। ठीक है, आगे चलते हैं। यहाँ पर नियम एवं शर्तें जो है इसमें कुछ पॉइंट इंपॉर्टेंट है जिसके ऊपर अपन डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहली बात यह आती है कि प्रशिक्षण में प्रवेश से पूर्व अभ्यर्थियों को अनुबंध पर हस्ताक्षर करना होगा। आपको एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे गवर्नमेंट आपके ऊपर इन्वेस्ट कर रही है, छः महीने की आपको ट्रेनिंग दे रही है, आपको एक स्किल्ड पर्सन बना रही है। तो आप अगर इस पाठ्यक्रम में पास हो जाने के बाद आपको हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर के रूप में चिन्हित उप स्वास्थ्य केंद्रों में कम से कम तीन साल तक अपनी सेवा देनी होगी। तो ये बॉन्ड आपको साइन करके देना होगा गवर्नमेंट को। फेयर पॉइंट है क्योंकि गवर्नमेंट इतना इन्वेस्ट कर रही है तो आपको उसके बदले अपनी सर्विस वहां पे देनी होगी। That is absolutely fair. आगे चलते हैं, नेक्स्ट पॉइंट क्या है। अभ्यर्थियों द्वारा प्रशिक्षण स्थल चयन करने के उपरांत प्रशिक्षण में प्रवेश नहीं लिए जाने पर, ये इसलिए मैं मेंशन कर रहा हूँ क्योंकि आप यहाँ पे अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझिएगा। चलिए आप सेलेक्ट हो गए, आपका परसेंटेज अच्छा है, आपको उसके बेस पे सेलेक्ट कर लिया गया है, आपने अपना जहाँ पे आपको ट्रेनिंग मिलना है उस जगह को सेलेक्ट कर लिया है। कुछ कुछ सेंटर इन्होंने बना के रखे हुए हैं, उन्हीं सेंटर पे आपको ट्रेनिंग मिलेगी। ये छः महीने का आपका कोर्स होना है, आपने वो सेलेक्ट कर लिया है। अब उसके बाद आप किसी कारण से नहीं जाते हैं, नहीं ज्वाइन करते हैं, तो क्योंकि इग्नू ये करा रही है, इग्नू के साथ ही गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट का कोलेबोरेशन है, उसके थ्रू ये करा रही है और आपके लिए वो सारी अरेंजमेंट करके रखे हुए हैं। तो इसीलिए इन्होंने एज अ फाइन के तौर पे ये फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ आपको इग्नू को आ, मतलब राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के कार्यालय में जमा करना होगा बोल रहे हैं, क्योंकि अगर आप ज्वाइन नहीं करते हैं तब के केस में, बाकी समय तो आपका सारा खर्चा खुद गवर्नमेंट ही उठा रही है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन ही उठा रही है पूरा पूरा खर्चा। तो ये आप अपना अगर सिलेक्शन हो जाता है तो आपको ज्वाइन करना ही पड़ेगा, अदरवाइज ये फिफ्टीन हंड्रेड फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ आपको जो है वो जमा करना पड़ेगा। यहाँ पर नहीं करने पे बॉन्ड के जो आपका एग्रीमेंट हुआ रहेगा उसके हिसाब से आपके ऊपर कार्रवाई की जा सकती है। ये तभी के केस में जब आप ट्रेनिंग में सिलेक्शन होने के बाद अपना ट्रेनिंग सेंटर सेलेक्ट करने के बाद ज्वाइन नहीं करते हो तब के लिए। तो एक चीज़ के लिए आप, क्योंकि यहाँ पे ये फेयर पॉइंट भी है ना, आप दूसरे की सीट खराब कर रहे हो। जो मान लीजिए आपको अगर नहीं ज्वाइन करना है तो आप शुरुआत से ही अप्लाई मत करिए, किसी और की सीट खराब मत करिए, जो ज़रूरतमंद हो उसके लिए आप छोड़ दीजिए अगर आपको नहीं करना है तो। तो इसलिए गवर्नमेंट ने ये एक चीज़ रखी है जो आपको एटलीस्ट मोटिवेशन दे कि हाँ सीरियस होकर ही, सीरियस बंदे ही इसको आके ज्वाइन करें। यहाँ अगला जो पॉइंट इंपॉर्टेंट आता है, हम बात कर लेते हैं फीस की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन है और ऑनलाइन ही आपको फीस भी पे करना है। तो यहाँ पर आप देखोगे तो विकलांग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और महिला, इसके लिए आपको हंड्रेड रुपीज़ का फ़ी है, ओबीसी के लिए टू हंड्रेड का फ़ी है और अनरिजर्व कैटेगरी के लिए थ्री हंड्रेड का फ़ी है। इसके बाद आपको हमेशा की तरह जब भी आप कुछ फ़ी पे करते हैं, कुछ करते हैं, तो उसकी रिसीट अपने पास रखें। कुछ प्रॉब्लम होने में आपको एटलीस्ट ये दिखा करके अपना क्लेम स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं आप इस चीज़ में, ठीक है। सर्टिफिकेट कोर्स इन कम्युनिटी हेल्थ की भर्ती जिलेवार की जाएगी। जैसा कि ऊपर भी हमने मेंशन किया था कि जिले के ही बंदे को प्रेफरेंस दिया जाएगा, तो जिलेवार ही भर्ती होनी है और आरक्षण का रोस्टर भी जो रहेगा वो जिले के स्तर पर ही लागू होगा। ठीक है, अब देख लेते हैं नंबर ऑफ पोस्ट कौन कौन से जिले में कितनी है। मैंने आपको 800 पोस्ट बताई है, तो चलिए देखते हैं कौन कौन से जिले में जिलेवार यहाँ पे बांट के दिया हुआ है, इसमें कौन है। तो बालोद जिले में अगर हम देखेंगे तो टोटल 10 पोस्ट है। वहीं पे बलौदा बाजार की बात करें तो 29 पोस्ट आता है यहाँ पे। आप बाइफर्गेशन इस टेबल में देख सकते हैं, चाहे तो वीडियो को पॉज कर लें या फिर ये पीडीएफ भी डाउनलोड करके देख सकते हैं। अगला जिला बलरामपुर की बात करें 43 पोस्ट है। बस्तर में देखोगे आप तो 59 पोस्ट दिखता है। बेमेतरा की बात करें तो यहाँ पे सिर्फ 5 पोस्ट है, कम है मगर रिक्रूटमेंट तो है। बीजापुर की बात करें 28 पोस्ट है। बिलासपुर में आप देखोगे तो यहाँ पे 57 पोस्ट है। अभी तक हम देखें तो बस्तर और बिलासपुर ये दोनों जिले में अच्छी खासी रिक्रूटमेंट दिख रही है हमको। दंतेवाड़ा की बात करें तो यहाँ पर भी 28 पोस्ट है। धमतरी में सिर्फ 5 ही पोस्ट है। दुर्ग में तो सिर्फ 3 ही है, मगर कोई दिक्कत नहीं है इसमें। रिक्रूटमेंट एक ही चाहिए रहता है आपको अपने लिए, तो किसी तरीके की परेशानी नहीं है। आप ये देख के निराश मत होइएगा। अगर आप एलिजिबल हैं, इंटरेस्टेड हैं तो अटेम्प्ट ज़रूर कीजिएगा इसको, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। गरियाबंद की बात करें तो 25 पोस्ट है यहाँ पे। जांजगीर चांपा में 40 पोस्ट है। जशपुर में 38 पोस्ट है। कांकेर जिला की बात करें तो यहाँ पे आपको 45 पोस्ट मिल जाएंगे। कवर्धा पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको 30 पोस्ट दिखता है। वहीं पे कोंडागांव में 32 पोस्ट है, तो कोरबा में आपको 50 पोस्ट देखने को मिल जाता है। यहाँ पे भी अच्छी खासी वैकेंसी है। कोरिया में भी आप देखोगे तो 30 पोस्ट है। उसी तरीके से महासमुंद भी 30 है और साथ में मुंगेली जिला में भी 30 पोस्ट आपको दिखाई देता है। नारायणपुर और रायगढ़ की बात करें तो नारायणपुर में 11 और रायगढ़ में 50 पोस्ट है। उसी तरीके से रायपुर में देखें तो यहाँ पे सिर्फ 5 ही पोस्ट है, लेकिन राजनांदगांव में आपको 40 पोस्ट मिल जाता है। सुकमा की बात करें तो 15, सूरजपुर 30 और सरगुजा 32। इसी तरीके से टोटल वैकेंसी हो जाती है 800 की, जिसमें अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 267 पोस्ट है। और उसके बाद अगर हम देखें तो अनुसूचित जाति के लिए जो पोस्ट है वो 341 है और अनुसूचित जनजाति की बात करें तो वो 80 पोस्ट है और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए टोटल 112 पोस्ट है। तो इस तरीके से बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, अच्छी खासी वैकेंसी है यहाँ पर। अगर आप एलिजिबल हैं और इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज़ अप्लाई ज़रूर कीजिएगा इस पोस्ट के लिए, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। आवेदन की प्रक्रिया की बात करें तो जैसा मैंने आपको दिखाया था स्टार्टिंग में, ये जो पेज है रिक्रूटमेंट नेशनल हेल्थ मिशन का, यहाँ पर ये ऑनलाइन आवेदन का लिंक है, यहाँ से आपको अप्लाई करना है। यहाँ पर आ, सिर्फ ऑनलाइन मोड से ही आप अप्लाई कर सकते हैं, तो ये जगह है जहाँ से आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अब ऑनलाइन आवेदन का डेट क्या रहेगा? ऑनलाइन आवेदन का डेट है अट्ठाईस पाँच से शुरू होकर के ग्यारह छः दो हज़ार बीस को शाम पाँच बजे तक ये एप्लीकेशन आप कर सकते हैं। और भी जानकारी के लिए आप वेबसाइट देख सकते हैं और हम अपने चैनल पे भी इस डिटेल्स को अपडेट कर दें। इस रिक्रूटमेंट में अगर आपको किसी तरीके की दिक्कत होती है ऑनलाइन आवेदन करते समय किसी भी जानकारी के लिए या किसी भी दिक्कत होती है आपको किसी तरीके की, तो आप ऑफिस का जो नंबर है, ये नंबर है, इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। उसके अलावा अल्टरनेट नंबर ये है लेकिन ये आपको ऑफिस आवर में ही काम करेंगे, ये नंबर ऑफिस आवर में ही कॉल कॉल करिएगा अगर कुछ जानकारी लेनी है। और टाइमिंग दिया है टेन थर्टी से लेके फाइव थर्टी तक, इस बीच में आप यहाँ पर बात करके इंफॉर्मेशंस। तो ये एक संक्षिप्त में सूचना हो गई आपके लिए। अगर किसी तरीके की जानकारी आपको और चाहिए तो आप हमसे कमेंट सेक्शन पे पूछ सकते हैं। Thank you for watching, hope to see you in our next video. Till then take care guys.